और इलाबाद के फूलपूर सीट से समाजवादी पार्टी के सांसद नागेंद्र प्रताप सिंग ने राफेल मामले में जेपीसी की जांच की बात कही साथी बुलंशेर मामले पर योगी सरकार को घेरा वहीं यूपी में गटबंदन को लेकर कहा कि समाजवादी पार्टी के रश्ट्री अध्यक्ष अखलेश यादव जो भी फैसला लेंगे वो मनसूर होगा हमारे संवादाता शिव त्यागी ने कई मुद्दों पर बात की आए सुनते हैं कि क्या खुछ कहा नागेदर सिंग ने समाजवादी पार्टी के सांसद नागेदर परताप सिंग हमारे साथ है उनसे बात करते हैं तरीकेसे राफेल का मुद्दों चल रहा है ऐसे में किस तरीकेस आप देखते हो निश्चिति राफेल मुद्दे में कही न कहीं कोई कमिया है जिसके वज़ा से तमाम कमियोंग चुक만 इतने दिन से 2000 सी ये मामला चल रहा है राफेल खरीदने का मामला आज तक नहीं खरीदा है कोई भी सरकार हो तो इसमें निश्चिती बहुत ही लापरवाही बरती गई है जो कि सेना से जुड़ा हुआ मुद्दा है सुरच्छा से जुड़ा हुआ मुद्दा है और यह लगातार 18 साल से लिंगरान किया गया कभी यह होता है कि 126 खरीदना था किसी के सरकार में किसी जवाने किसी की भी सरकार रही हो और वो नहीं खरीदा गया आज वो आ गया 36 पे तो तमाम तरह के इसमें मुद्दे उठ रहे हैं तो निश्चिती यह गंभीर मुद्दा है कि सेना के सवाल पे जो जवान के सवाल पे और देश के सवाल पे जो यह नेतागिरी हो रही है या जो यह नाटक कर रहे हैं भरती जनता पार्टी के लोग या पूरवरती सरकारे जो भी रही हो यह निश्चिती बहुत ही निंदनीकार है यह देश की सुरच्छा का मामला है और इसमें कहीं न कहीं घपला इसमें लग रहा है इस तरीके से राम मंदिर का मुद्दा चला है ऐसे मैं सुप्रीम कोर्ट में सुनवा ही भी इसको लेगे अब यह दो पूरे जोर सोर से चुनाव लड़ने के लिए तयार है और निश्चिती समाजवादी पार्टी भारती जनता पार्टी को हराने का काम करेंगे जिनका साफ़ तोर पे कहना है कि 2019 के जो चुनाव होंगे काफी महत्वपून है और समाजवादी पार्टी पूरी मेहनत के साथ उत्रपरदेश में चुनाव लड़ी कैमर्मेन कमल बिस्त के साथ शिफ्तियागी जनतंद टीवी